नाव चली नाव चली रे, पूरब से पश्चिम की नाव चली रे।
नमस्ते दोस्तों, अपने बिहार में हर बार पंचायत का चुनाव होता है और तरह तरह के प्रत्याशी खड़ा होते हैं, तरह तरह के वादे करते हैं पंचायत के विकास के, लेकिन मुखिया बनने के बाद सभी लोग अपने वादे से मुकर जाते हैं, वादे को भूल जाते हैं और मनमाना करने लगते हैं। लेकिन आपको ऐसे पंचायत के ऐसे मुखिया से मिलवाने वाले हैं जिन्होंने वादा किया और अपने पंचायत के तकदीर और तस्वीर दोनों को बदल दी। दोस्तों, जहां पर हम ये मौजूद हैं, ये हसनपुर प्रखंड के aaura patsa panchyat का मधेपुर गांव का राम टोला है। और दोस्तों, ये एक स्कूल का भवन है और चुनाव से पहले तक यहाँ पर भवन के नाम पर एक फूस का घर भी नहीं हुआ करता था। यहाँ पर स्कूल तो था, लेकिन यहाँ पर महादलित बच्चों को पढ़ने के लिए बैठने की व्यवस्था नहीं थी। बच्चों को एक किलोमीटर दूर दूसरे विद्यालय में जाना पड़ता था, क्योंकि भवन के बिना इस विद्यालय को दूसरे विद्यालय में मर्ज कर दिया गया था। और छोटे-छोटे मासूम बच्चों को अपनी थैला लेकर के बरसात में, धूप में, बारिश में और नंगे पांव दूर पढ़ने के लिए जाना पड़ता था। और दोस्तों, हमारे बगल में बैजनाथ झा जी हैं, ये मुखिया प्रतिनिधि हैं, इनकी पत्नी मुखिया में खड़ी हुई थी। ये जब वोट मांगने के लिए आए और यहाँ पर ये स्थिति देखे कि एक राम टोला में एक महादलित टोला के बच्चों को इतनी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, तो इन्होंने उस समय में वादा किया था कि हम मुखिया बनेंगे तो सबसे पहले इस जगह पर हम विद्यालय के भवन का निर्माण करवाएंगे, ताकि जो छोटे-छोटे बच्चे यहाँ से थैला लेकर के जंगल आ, सड़क से नंगे पांव धूप में बारिश में कठिनाई से गुजरते हुए एक किलोमीटर दूर जाते हैं, उनको घर के बगल में समुचित पढ़ाई की व्यवस्था कर दी जाए। और दोस्तों, आपको खुशी होगी, आपको अच्छा लगेगा कि इन मुखिया जी ने अपने एक साल कार्यकाल के पूरा होने से होने से पहले ही यहाँ पे भवन बनवा दिया है और इतना अच्छा भवन बनवाया है कि देखकर आपका मन खुश हो जाएगा। और दोस्तों, भवन के साथ साथ बच्चों की बैठने की समुचित व्यवस्था, मिड डे मील की व्यवस्था, पढ़ाई की व्यवस्था, प्लेग्राउंड की व्यवस्था, सुंदर शौचालय की व्यवस्था और कहीं ना कहीं पूरे विद्यालय को एक घेराबंदी करके सेपरेट कर दिया गया। अब कहेंगे कि भैया इसमें बड़ी बात कौन हुआ कि विद्यालय का भवन बनवा दिए, भवन तो सब जगह पर है। अगर भवन सब जगह पर है तो एक बात को कान खोल कर सुन लीजिए कि आप देख लीजिए कि जिस जिस जगह पर भवन नहीं था कहीं पर भवन बना है क्या। बिहार सरकार और जिला प्रशासन अभी तक पिछले वर्ष जो चुनाव हुआ है उसके बाद से लेकर अब तक एक भी स्कूल के भवन की स्वीकृति या राशि नहीं दी गई। मुखिया जी ने अपने प्रयास से लग करके, विशेष प्रयास करके, मेहनत से, लगन से इस जगह पर भवन बनाने का काम किया, इसलिए काबिले तारीफ है। हमारे साथ मुखिया जी हैं, इन्हीं से बात करते हैं। आ, सर, ये महादलित टोला है, और कहीं ना कहीं मुखिया बनने के बाद लोग ऐसे योजनाओं पे फोकस करते हैं जहां एस्टीमेट ज़्यादा बने, सड़क बनाए, दूसरा चीज़ बनाए जिसमें कमाई हो। लेकिन ऐसा चीज़ जिसमें जो सीधा आपसे जुड़ा भी नहीं हुआ है आपके पंचायत से, शिक्षा विभाग का चीज़ है, लेकिन आप चुनाव में वादा किए थे, किस तरह का, किस तरह से यहाँ पे आप भवन बनवाने का काम किए?
देखिए, चुनाव के दरमियान जब जब मैंने लोगों से वादा किया था कि मैं यहाँ पे इस स्कूल को बनवाऊंगा, तो लोगों को थोड़ा सा अतिशयोक्तिपूर्ण ही बा, बातें लगी थी, क्योंकि इससे पहले भी दो तीन कार्यकाल बीत चुके थे, लोगों ने काफ़ी प्रयास किया मुखिया जी को जी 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 हाँ, तो नहीं बन पा रहा था, तो सब लोग सब लोग को अतिशयोक्ति लगा।
हाँ। अच्छा, पंद्रह बीस साल से भवन नहीं था। अच्छा।
मैंने भी इसे चैलेंज के रूप में लिया और मैं इस भवन के लिए शिक्षा मंत्री जी के, उस समय में आपको विजय चौधरी जी शिक्षा मंत्री हुआ करते थे, तो उनके पास भी मैं इसके लिए गया, डीईओ के के पास गया, लेकिन मुझे कहीं से संतोषजनक कोई उत्तर नहीं मिला। इवन यहाँ के ग्रामवासी और पंचायत समिति सदस्य भी हमारे साथ हैं, इन लोगों के साथ इस तरह का भी प्लान बना कि हम लोग जा कर के आत्मदाह करेंगे अगर ये भवन नहीं बना तो।
अच्छा, जीतने के बाद आप लोग तुरंत इस पर लग गए थे कि भवन बनवाना।
जी जी, तुरंत ही।
अच्छा,
बहुत सबसे पहला मैंने सोचा था कि इसी काम को करूंगा और इतना तक हम लोग गए थे, लेकिन फिर भी प्रशासन के कानों पर जू तक नहीं रेंग रही थी। तब मैं एक बार डीपीआरओ साहब के पास गया, जो मैं इस भवन को बनवाऊंगा, और वो बोले कि नहीं, आप नहीं बना सकते क्योंकि ये शिक्षा विभाग का बिल्डिंग है और पंचायती राज विभाग में नहीं आता है।
आप चाह रहे थे कि किसी तरह से पंचायत के पैसा से ही भवन बना दिया जाए ताकि पढ़ाई लिखाई शुरू हो जाए।
जी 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 हाँ, सुरक्ष हाँ सुरक्षित रहे।
अच्छा
तो ये ये सोच के मैं उनके पास गया, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। लेकिन मैं जब उनको पूरा अपना प्रयास के बारे में समझाया और सारा कुछ कहा, तो अंततः वो मान गए और बोले कि आप रिपेयरिंग के नाम पे कुछ फंड पाँच लाख रुपया अलॉट किया गया था मेरे को कि उसमें आप अगर चाहें तो आप बनवा लीजिए। तो उसके बाद ग्रामीणों के प्रयास से, हम अपने प्रयास से मिलजुल करके इस स्कूल को बनाए।
अच्छा, कितना महीना पहले ये कंप्लीट हुआ? उद्घाटन कब किया इसका?
ये उद्घाटन पंद्रह अगस्त के दिन इस स्कूल का उद्घाटन, जी जी जी, पंद्रह अगस्त के दिन हमने इस विद्यालय का उद्घाटन किया है।
पंद्रह अगस्त के दिन किया। अच्छा अच्छा,
तो उसके बाद से सुचारू रूप से वो स्कूल यहाँ आ गया है और शिक्षक लोग भी काफ़ी खुश हैं। हमको लगता है जी, इसके लिए काफ़ी भागदौड़ करनी पड़ी।
काफी भागदौड़ आपको करना पड़ा इसका, आत्मदाह का भी आप लोग ये किए।
जी जी जी, निश्चित रूप से हर तरह का हम लोगों ने प्रयास कोई भी हम लोगों ने नहीं छोड़ा कि स्कूल बनने में कोई कसर रह जाए, और अंततः हम सफल हुए और इसकी मुझे बहुत आत्मीय गर्व है कि हम इसको कंप्लीट कर पाए। वैसे भी जब से मैं मुखिया बना हूँ, मैंने स्वास्थ्य, शिक्षा और स्वच्छता इसको हमेशा से प्रायोरिटी दिया कि मेरा पंचायत जो है स्वच्छ बने, स्वस्थ रहे और शिक्षित बने, और इसी पे मैं काम भी कर रहा हूँ। चाहे हाई स्कूल में ही हमारा हाई स्कूल का बिल्डिंग काफ़ी जर्जर अवस्था में था, तो उसके लिए भी मैंने लड़ झगड़ के वहाँ पे चार कमरे का प्रोविज़न करवाया है। अब कमरा बनना स्टार्ट हो रहा है।
पंचायत में हमारे हॉस्पिटल नहीं थे, तो हॉस्पिटल का काफ़ी जर्जर अवस्था था, डॉक्टर नहीं बैठ रहे थे, तो फिर इसके लिए भी मैंने प्रयास करके जैसे तैसे हॉस्पिटल को सैंक्शन करके लाया, उसका भी निर्माण कार्य चल रहा है, जो आप अभी मैं आपको ले चलूँगा वहाँ पे आप देखेंगे ही। तो इस तरह से इन तीन चीज़ों पे मैंने विशेष ध्यान रखा कि स्वच्छता, स्वास्थ्य और शिक्षा, अगर ये तीन चीज़ों पे अगर पंचायत खरा उतर जाए तो मुझे लगता है कि बाकी प्रॉब्लम तो जनता खुद ही सॉल्व कर लेगी।
निश्चित रूप से दोस्तों, बिहार में हजारों पंचायत है और हजारों पंचायत में हजारों मुखिया हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जब पंचायत के विकास की बात आती है तो मुखिया जी लोग बहाना बनाते हैं कि एस्टीमेट नहीं बन रहा है, काम नहीं हो रहा है, प्रखंड सहयोग नहीं कर रहा है, पंचायत सेवक सहयोग नहीं कर रहा है। लेकिन इनके जैसे शिक्षित और कर्मठ मुखिया जहां पर होते हैं वहां पे लड़ झगड़ के शिक्षा मंत्री तक ये लोग पहुंच गए और पूरी संघर्ष और मेहनत के बदौलत आज ये दिखा दिए हैं कि अगर मुखिया में करने का जज्बा हो, अच्छी नीयत हो, अच्छी सोच हो, तो तस्वीर भी बदली जा सकती है और पंचायत की तकदीर भी बदली जा सकती है। और दोस्तों, छोटा सा ही प्रयास सही, लेकिन यहाँ पे आज सैकड़ों बच्चे आकर के इस सुंदर से भवन में बैठते हैं, शिक्षा ग्रहण करते हैं, अच्छा खाना खाते हैं और इस फील्ड में खेलते हैं और छुट्टी होने के बाद घर चले जाते हैं। ये देखने के बाद यहाँ के लोग भी खुश हैं और मुखिया जी को भी संतुष्टि है कि अपने अपने कार्यकाल का एक वर्ष पूरा होते होते हमने अपने किए हुए एक वादे को पूरी तरह से निभा दिया। और दोस्तों, जो ये भवन बना है ये एक छोटा सा नमूना है। आने वाले समय में यहाँ पे बड़ा बड़ा बिल्डिंग भी बनेगा, क्योंकि जब फंड आएगा तो यहाँ पे दो महिला दो तीन मंजिला बिल्डिंग बनेगा। लेकिन अभी भी जो बना है काफ़ी संतोषजनक है और निश्चित रूप से बड़े बड़े बिल्डिंग में उस तरह की सुविधाएं नहीं होगी जो ये एस्बेस्टस और इस कैंपस में है। काफ़ी सुंदर और स्वच्छ शौचालय है, बढ़िया सा खाना दिया जा रहा है और जितने ही शिक्षक हैं काफ़ी ईमानदारी से पढ़ा रहे हैं। कहीं ना कहीं इसके लिए ऐसे ऐसे ईमानदार, स्वच्छ और नेक छवि के मुखिया को क्रेडिट जाता है। और ये दिखाने का उद्देश्य भी यही है कि जहां मुखिया के बारे में लोग नकारात्मक बातें करते हैं कि मुखिया लूट लेते हैं, घोटाला कर देते हैं, भ्रष्टाचार कर देते हैं, कुछ हद तक ये बात सही भी है, लेकिन ऐसे ऐसे मुखिया हैं जो कहीं ना कहीं ऐसा ऐसा काम करके एक मिसाल कायम करने का काम करते हैं। निश्चित रूप से दूसरे मुखिया लोगों को भी इसको देख करके सीखना चाहिए और अपने पंचायत में अच्छा अच्छा काम करना चाहिए, जिससे सभी पंचायत का एक साथ विकास। बहुत बहुत धन्यवाद मुखिया जी।
धन्यवाद।